नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 19 अगस्त सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण मास है, शुक्ल पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि आज की तृतीया है और आज का वार है शनिवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र पूरे दिन और रात्रि एक बज के अड़तालीस मिनट तक है। योग सिद्ध है रात्रि नौ बज के अट्ठारह मिनट तक, आगे साध्य योग रहेगा। तो योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ है, योग कारक है, इसका पूरा पूरा सदुपयोग कीजिए। करण तैतिल है सुबह नौ बज के चौदह मिनट तक, आगे गर करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के उनसठ मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बजे का है। आज का राहु काल सुबह नौ से साढ़े दस बजे के बीच रहेगा। इसे सूझबूझ से टाल दीजिएगा, इसमें कोई शुभ कार्य शुरू नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर बारह बज के चार मिनट से बारह बज के छप्पन मिनट के बीच में है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, हालांकि ये सुबह सुबह बहुत जल्दी निकल जाएंगे, फिर भी इनका रोजाना ध्यान रखिए। ये थे सुबह पांच बज के उनसठ मिनट, छह बज के इक्यावन मिनट, छह बज के बावन मिनट और सात बज के चौवालीस मिनट। आज का दिशा शूल दर्शकों पूर्व दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि पूर्व दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है, तो परिहार करके निकलें। परिहार है कि पूर्व की ओर मुख कीजिए, थोड़ा अदरक का टुकड़ा या उड़द के दाने खाकर पहले पांच कदम पीछे चलिए। और जब ये पूरी प्रक्रिया आप करें तो अपने हृदय में अपने इष्ट का ध्यान करें, भगवान श्री राम का ध्यान करें और फिर ये यात्रा करें, तो फिर दिशाशूल आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह सात बज के चालीस मिनट से सुबह नौ बजे तक, फिर दोपहर बारह बज के तीस मिनट से शाम पांच बज के बीस मिनट तक। ये दोनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ है, योग कारक है, तो अच्छे एफर्ट्स करें, तो इन समय का ध्यान रखते हुए करें तो सक्सेस के चांसेस ज्यादा रहेंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों कन्या है, यानी चंद्रमा कन्या राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों को ध्यान रखना है लेन देन में, जो भी आप लेन देन करें कागजी कार्रवाई पूरी रखें। वृष राशि वाले अपने बच्चों पर विशेष ध्यान देंगे आज, पढ़ाई लिखाई को लेकर हो सकती है आपको चिंता। ऐसे ही मिथुन राशि वालों को बेवजह की चिंताएं सताए रखेगी, मन को मजबूत रखें और अवसाद से बचें। वहीं कर्क राशि वालों के संगी साथी मित्र ये सब बनेंगे बहुत ही मजबूत सहारा। और सिंह राशि वाले आज अपनी वाणी लेखनी से कमाएंगे नाम और यश। कन्या राशि वाले जीवन साथी से पाएंगे महत्वपूर्ण सीख जो बहुत ही काम की होगी। और तुला राशि वाले ध्यान रखें कि आज का किया गया निवेश आपको परेशानी में भी डाल सकता है।
वृश्चिक राशि वाले आय के साधनों को मजबूत होता हुआ देखकर प्रसन्न होंगे। वहीं धनु राशि वाले अपने ऑफिस में आज प्रशंसा पाएंगे अपनी बुद्धि और कार्य प्रबंधन के लिए। वहीं मकर राशि वाले भाग्य से पाएंगे कोई व्यापार का अवसर, सामने से आएगा ऑफर। और कुंभ राशि वाले स्वास्थ्य का रखे ध्यान, एलर्जी आपको परेशान कर सकती है। मीन राशि वाले अपने वैवाहिक जीवन की परेशानी को बहुत ही सूझबूझ से ठंडे दिमाग से सुलझा लेंगे। अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंतर्दृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन बहुत ही विशेष उपायों को जो आपकी सारी समस्याओं से आपको बाहर ले आते हैं और आपको जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, आज की ज्ञान चर्चा में हम समझते हैं आज के विशिष्ट पर्व को, जिसका राजस्थान की लोक संस्कृति में बहुत ही विशेष महत्व है। आज हरियाली तीज है। आज के दिन अखंड सौभाग्य के लिए महिलाएं व्रत रखा करती हैं और भगवान शिव जी और पार्वती माता की पूजा करती हैं। ये त्योहार भगवान शिव और माता पार्वती के पुनर्मिलन का प्रतीक हुआ करता है। माता पार्वती ने भगवान शिव जी को पति रूप में पाने के लिए 107 बार जन्म लिया, फिर भी माता को पति के रूप में शिव जी प्राप्त नहीं हो सके। 108वीं बार माता पार्वती ने जब जन्म लिया तब श्रावण मास की शुक्ल पक्ष तृतीया को भगवान शिव जी पति के रूप में प्राप्त हो सके। तभी से इस व्रत का प्रारंभ हुआ। इस अवसर पर जो सुहागन महिलाएं सोलह श्रृंगार करके शिव पार्वती की पूजा करती है, उनका सुहाग लंबी अवधि तक बना रहता है। साथ ही देवी पार्वती के कहने पर भगवान शिव जी ने आशीर्वाद दिया था कि जो भी कुंवारी कन्या इस व्रत को रखेगी, शिव पार्वती की पूजा करेगी, उनके विवाह में आने वाली बाधाएं दूर होंगी, साथ ही योग्य वर की प्राप्ति होगी। सुहागन स्त्रियों को इस व्रत से जहां सौभाग्य की प्राप्ति होती है, लंबे समय तक पति के साथ वैवाहिक जीवन का सुख प्राप्त होता है। इसलिए कुंवारी और सुहागन दोनों ही इस दिन पूजन और व्रत अवश्य करें और इस दिन का पूजन करें। दर्शकों, अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो सभी प्रकार की आपकी समस्याओं के समाधान बहुत ही सरलता से कर देते हैं और जिन्हें करके आप अड़चनों को, असफलता को जीवन से बहुत दूर करते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, तेज गति से, कॉन्फिडेंस से अग्रसर होते हैं। दर्शकों, आज का दिन स्त्रियों के लिए विशेष साधन पूजन का है, तो आप सभी माताएं बहनें आज स्नान आदि से निवृत्त होकर अपने मायके से आए हुए वस्त्र धारण करें जो आपको सिंजारे पर प्राप्त हुए हों, और कुंवारी कन्याएं जो हैं वो हरे वस्त्र धारण करें और फिर पूजन में एक चौकी पर माता पार्वती के साथ शिवजी, गणेश जी की प्रतिमा या फिर इनके चित्र स्थापित करें। इसके बाद माता को सोलह श्रृंगार की सामग्री, वस्त्र, अक्षत, धूप, दीप, गंध, ये सब वस्तुएं अर्पित करें। भगवान शिवजी को भांग, धतूरा, बेलपत्र, श्वेत पुष्प, गंध, धूप, यज्ञोपवीत अर्पित करें और गणेश जी की भी पंचोपचार से पूजा करके उन्हें श्रोता मानते हुए तीज की कथा कहें और सुनें। अंत में भगवान शिवजी और माता पार्वती की आरती करें और फिर आज के व्रत का संकल्प लें।
जो स्त्रियां जप कर सकती हैं वो आज इस मंत्र का अवश्य ही जप करें, कम से कम पांच माला। मंत्र है सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके देवी नारायणी नमोस्तुते। इस मंत्र की पांच माला का जप करना है। इससे वैवाहिक जीवन में आ रही समस्याओं का अंत होता है, सौभाग्य की वृद्धि हुआ करती है और जिन स्त्रियों के जन्म पत्रिका में कोई दुर्योग हो, किसी प्रकार का कोई गलत चीज हो, वो टल जाती है। ऐसे अगर ग्रहों की विपरीत चाल से आप हताश निराश हो चुके हैं, हर दिशा से आपको असफलता प्राप्त हो रही है और प्रयास जो है आपका वो विफलता का परिणाम ला रहा है और आपका मनोबल डगमगा चुका हो, तो आज आप माता पार्वती का पंचोपचार से पूजन करें और एक बहुत ही विशिष्ट मंत्र का नियमित जाप आज से एक माला नित्य शुरू कर दें। मंत्र ध्यान से समझिएगा। मंत्र इस प्रकार है: शरणागत दीनार्थ परित्राण परायणे सर्वस्यार्ति हरे देवी नारायणी नमोस्तुते। मंत्र फिर से समझते हैं, शरणागत दीनार्थ परित्राण परायणे सर्वस्यार्ति हरे देवी नारायणी नमोस्तुते। इस मंत्र जाप से पहले गणेश जी का, शिव जी का सामान्य पूजन भी आप अवश्य करें और फिर माता जी का ध्यान पूजन उपरांत 108 बार यानी एक माला इस मंत्र की जाप नित्य करना आप शुरू कर दें। ऐसे ही बहुत से विवाह योग्य युवकों को भी अच्छे रिश्ते नहीं मिला करते या उनके विवाह में अवांछित विलंब हो जाता है और आजकल विवाह टूटने के भी बहुत सारे मामले हो रहे हैं। तो ऐसे में जो अविवाहित लड़के हैं उनको चाहिए कि वो सभी आज के दिन माता पार्वती का पंचोपचार से पूजन करें, शिवालय जाकर भगवती को वस्त्र भेंट करें और आज से इस बहुत ही विशेष मंत्र का नियमित जाप शुरू कर दें। कम से कम एक माला जाप करें, अधिक जितनी आपकी क्षमता हो उतना कर सकते हैं। मंत्र ध्यान से समझिएगा। मंत्र इस प्रकार है: पत्नी मनोरमाम देही मनोवत्तानुसारिणीम तारिणी दुर्ग संसार सागरस्य कुलोद्भवाम। मंत्र फिर से समझते हैं, पत्नी मनोरमाम देही मनोवृत्तानुसारिणीम तारिणी दुर्ग संसार सागरस्य कुलोद्भवाम। नित्य एक माला प्रतिदिन का जाप बहुत जल्दी एक अनुकूल जीवन साथी आपके जीवन में निश्चित रूप से ले आएगा। आप कीजिए, इसका पूरा पूरा लाभ होगा। तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपकी बड़ी बड़ी समस्याओं से आपको बाहर ला रहे हैं और आपकी मनोकामनाएं पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारी दर्शक छवि मित्तल जी की। 16 जुलाई सन 2000 का इनका जन्म है, दोपहर बाद चार बज के चालीस मिनट, दिल्ली। प्रश्न किया, विवाह योग कब है, वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा? छवि जी, आपकी वृश्चिक लग्न है, धनु राशि है और सप्तमेश शुक्र आपका अस्त है, यानी विवाह भाव का जो अधिपति शुक्र है वो अस्त है। सप्तम में गुरु और शनि बैठे हैं और ये जो सारी स्थिति है दर्शा रही है कि आपका विवाह विलंब से होगा और संभव है कि एक सगाई या कोई गंभीर प्रेम संबंध आपका टूट जाए। विवाह के पश्चात भी समस्या आएगी, तो ये ना आए इसके लिए घट विवाह, मंगल, चंद्रमा और गुरु के जाप आप अवश्य करवा लीजिए। आपके जो विवाह के योग हैं वो जुलाई सन 2028 के बाद ही बनेंगे।
आज की दूसरी जन्म पत्रिका हमारे पास आई है हमारे दर्शक ललित किशोर जी की कोटा से। 5 मार्च 1976 का इनका जन्म है, आठ बज के पचास मिनट शाम के, और कोटा में इनका जन्म हुआ है। प्रश्न किया भाग्योदय कब तक होगा? देखिए ललित जी, आपकी जन्म पत्रिका कन्या लग्न और मेष राशि की है। लग्नेश बुध छठे भाव में है और आय भाव में वक्री शनि बैठा है, तो आपके काम को, आपके भाग्य को ये धीमा बना रहा है, क्योंकि आय, लग्न और भाग्य शुक्र पर शनि का सीधा सीधा प्रभाव है। तो एक तो आप अपना जन्म स्थान छोड़ दीजिए, कहीं दूर जाके बसिए। दूसरा, बुध शुक्र शनि के जाप करवाकर गले में एक पन्ना पहन लीजिए, समस्याओं से बाहर आएंगे और भाग्य आपका साथ देने लगेगा। आपका जो भाग्योदय का समय है वो नवंबर सन 2024 से शुरू हो जाएगा। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए हुए उपायों को सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा से करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे। और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग में हमने आज के दिन का महत्व समझा है, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। आज के दिन का पूरा पूरा सदुपयोग करेंगे, अपने जीवन को शिवमय, सत्यमय और आनंदमय बनाएंगे। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। साथ ही साथ एक निवेदन, श्रावण मास चल रहा है, वृक्षारोपण अधिक से अधिक संख्या में कीजिएगा, क्योंकि जो प्रकृति है वही भगवती है, तो सेवा इनकी करते रहें। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
नमस्कार, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरेगा और हम ऐसा क्या करें, किन बातों को करना अवॉइड करें जिससे आज के दिन को हम और भी खूबसूरत बना सकते हैं। और दोस्तों, इसके लिए आप तो जानते ही हैं कि हम 1 से लेकर 9 मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। कौन सी रीडिंग होगी आपकी, कौन सा होगा आपका मूलांक, आपको एक उदाहरण देकर बताना चाहूंगी। यदि आपकी डेट ऑफ बर्थ है 14 यानी कि 14, तो 1 और 4 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 5। 5 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 19 अगस्त 2023 और आज की तारीख को जब हम जोड़ते हैं नंबर 19, तो 9 और 1 को जोड़ेंगे तो आएगा 10, 0 को हम नहीं ले रहे, नंबर 1 को हम लेते हैं। तो आज की जो तारीख है, आज का जो दिन है, उसका जो मूलांक है वो आ रहा है नंबर 1, जिसके की स्वामी है सूर्य। सन अपने आप में एक बहुत ही पावरफुल प्लैनेट है और उनकी जो एनर्जीज हैं, ऐसी बहुत सारी हीलिंग मोडालिटीज जैसे कि रेकी, प्राणिक हीलिंग, इन सभी में सूर्य को ऊर्जा का स्रोत माना गया है, मेन स्रोत। कहीं ना कहीं हमारी जो लाइफ फोर्स एनर्जी है वो सारी एनर्जी, यूनिवर्सल एनर्जी का जो स्रोत है उसे सन को ही माना गया है। तो ऐसे में जब हम सूर्य की उपासना करते हैं या सन के साथ कनेक्ट होते हैं तो कहीं ना कहीं हमारा जो आभा मंडल है वो आभा मंडल भी शुद्ध होता है, आभा मंडल हमारा पावरफुल होता है, साथ ही साथ हमारे will power बढ़ती है, हमारा जो व्यक्तित्व है उसके अंदर निखार आता है, ना केवल शारीरिक बल्कि मानसिक, भावनात्मक और आध्यात्मिक रूप से भी हमारी उन्नति होती है। आपको पता है दोस्तों, प्राकृतिक चिकित्सा में सूर्य चिकित्सा को बहुत महत्वपूर्ण माना गया है कि यदि किसी भी प्रकार का रोग हो, विशेष तौर पर यदि हम स्किन से संबंधित बात करते हैं, ऑरा की बात करते हैं, तो वहां पर सूर्य स्नान विशेष तौर पर दिया जाता है। तो सबसे जो मुख्य जो समय है वो है सूर्योदय से कुछ समय बाद तक का, आप घंटे भर बाद तक में जितना ज्यादा आप सन एक्सपोजर में रहेंगे उतने ही ज्यादा जो है आपका जो ऑरा क्लीन होगा, आप बहुत ज्यादा पावरफुल होंगे, ऑटोमेटिकली will power है वो जो स्ट्रांग होगी। साइंटिफिकली अगर मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं हमारे बैक्टीरियाज, वायरसेस और साथ ही साथ स्पिरिचुअल बात करूं तो नेगेटिव एनर्जीज इससे पूरी तरह से वैनिश होती हैं। तो आइए दोस्तों, बिना देर किए अपने कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलांक एक के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 19 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक एक के लिए हमसे कहा जा रहा है the dream. कहीं ना कहीं मैं देख रही हूं पिछले कुछ दिनों में मूलांक एक के जातकों को ना बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है आगे ग्रो करने की, और आज भी वैसा ही दिन है। आज आपको कहा जा रहा है आपका जो लकी नंबर है वो है नंबर छह, और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन जो भी कुछ आप अपनी जिंदगी में हासिल करना चाहते हैं, what ever your dream job और your dream partner या आपका बिजनेस, your career, anything जो भी आप प्राप्त करना चाहते हैं वो प्राप्त करने का सुअवसर आज आपके पास है। अपने समय का सदुपयोग करें, इसको बिल्कुल भी बर्बाद ना करें। जो भी कुछ आप हासिल करना चाहते हैं उसकी तरफ अपने एफर्ट्स करने शुरू कर दीजिए। आज की एनर्जीज आपकी बहुत अच्छी हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 19 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमको कहा जा रहा है आइसोलेशन का कार्ड है, आपका जो लकी नंबर है वो है नंबर तीन, और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन कहीं ना कहीं आप इमोशनली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो सकते हैं। कोई ऐसी खबर मिल सकती है या किसी भी प्रकार का आपको कोई डिफीट मिल सकती है, किसी काम में आपने कुछ सोचा हो, आपके एक्सपेक्टेशन के अनुसार काम ना हुआ हो, ऐसी कुछ चीज़ें हो सकती हैं। तो आपको डिवाइन क्या गाइड कर रहे हैं कि आज आपको जितना हो सके वो शांत रहने की ज़रूरत है, इमोशंस पे अपने कंट्रोल करने की ज़रूरत है, और अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो थोड़ा सा आप जो है आज ब्रेक ले लें, थोड़ा सा अपने ऊपर ध्यान दें, फोकस करें। कहते हैं ना कि कभी-कभी थोड़ा सा रुक जाना चाहिए, हड़बड़ी नहीं करनी चाहिए, भागम भाग नहीं करनी चाहिए। अगर हम चीज़ों के साथ नहीं दौड़ पा रहे हैं तो थोड़ा सा रुक जाना चाहिए, हैव पेशेंस। तो आज के दिन किसी भी प्रकार की हड़बड़ी ना करें। सबसे महत्वपूर्ण बात, एक छोटा सा उपाय है कि आप जल का सेवन अत्यधिक मात्रा में करें। जितना ज्यादा आप जल पीते हैं उतना ज्यादा इमोशनली आप बैलेंस होते हैं। ये एक स्पिरिचुअल और कहीं ना कहीं नेचुरोपैथिक ट्रीटमेंट भी है। और साथ ही साथ आपको क्या करना है, अगर आप मैनिफेस्टेशन टेक्निक का उपयोग करते हैं, वाटर मैनिफेस्टेशन का, तो वो भी आप कर सकते हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 19 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमें कहा जा रहा है, एग्जॉर्शन का कार्ड है, लकी नंबर है नंबर नौ। आपको कहा जा रहा है कि आज काम की अधिकता रह सकती है, अत्यधिक काम रहेगा, बर्डन रह सकता है, जिसकी वजह से आप काफी ज्यादा थकावट महसूस कर सकते हैं, एंजाइटी हो सकती है और थोड़ा टेंशन भी हो सकता है। तो अपनी इस फ्रस्ट्रेशन को, टेंशन को घर तक मत लेकर आइएगा। तो आपको क्या करना है कि एक तो क्षमता से अधिक कार्य आप ना करें और किसी को खुश करने के लिए भी कार्य ना करें। जितना आप कर सकते हैं, जितने एफर्ट्स आप लगा सकते हैं उतना ही करें। क्षमता से अधिक कार्य करना आज आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। जितना हो सके अपनी सेहत का भी ख्याल रखें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 19 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमें कहा जा रहा है, लोनलीनेस का कार्ड है, अलोननेस, नंबर आपका जो है लकी नंबर नौ। और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन कहीं ना कहीं जिनकी जो आपको एक्सपेक्टेशंस थी कि जो लोग आपके साथ खड़े होंगे, आपको सपोर्ट करेंगे, ऐसा आज कुछ नहीं होगा। कहीं ना कहीं आपको यहाँ पर थोड़ा सा आप हर्ट हो सकते हैं। तो आपको डिवाइन क्या कह रहा है, किसी से भी आज आपको एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी है। जो भी कोई काम आप करेंगे वो आप खुद से करेंगे। कहीं ना कहीं आपके अपने एफर्ट्स आपको ग्रोथ कराने में आपकी सहायक होंगे। तो आज के दिन दूसरों पर आश्रित नहीं रहना है, बल्कि खुद के दम पर जो कर सकते हैं वो कार्य आप करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 19 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमें कहा जा रहा है, सक्सेस का कार्ड है, लकी नंबर है नंबर छह। और मूलांक पांच के जातकों से कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको सक्सेस प्राप्त होगी। अगर किसी प्रकार का कंपटीशन आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन या किसी भी प्रकार का अगर आपने इंटरव्यू दिया है या कहीं पर भी अगर परीक्षा की घड़ी चल रही है, तो उसमें आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी। यहां तक कि यह भी कहा जा रहा है कि आज आपको धन लाभ हो सकता है, वो भी बहुत ही अप्रत्याशित तरीके से कि जहां आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था वहां से आज आपको फुल सपोर्ट मिलने वाला है। तो आज के दिन को चेरिश करें और परमात्मा को धन्यवाद कहना ना भूलें। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 19 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमें कहा जा रहा है कंपैरिजन का कार्ड है, लकी नंबर है आपका पांच। और ये ना आपको बार-बार गाइड किया जा रहा है मूलांक छह के जातकों को कि आपको अपने साथ किसी का भी कंपैरिजन नहीं करना है। आपका अपना डिवाइन टाइमिंग है और सबका अपना डिवाइन टाइमिंग। कहीं ना कहीं आपको क्या करना है कि आपको अपने टैलेंट पर भरोसा रखना है और अपने परमात्मा पर भरोसा रखना है, खुद पर भरोसा रखना है, सही समय का इंतजार करना है। आज के दिन आपको जेलेसी की भावना से अपने आप को बचाना बहुत जरूरी है। उसके लिए आपको क्या करना है, एक्सेप्टेंस लाना है और हर किसी के लिए एक अच्छा थॉट प्रोसेस अपने मन में रखें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 19 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमें कहा जा रहा है अवेयरनेस का कार्ड है, लकी नंबर भी है आपका नंबर सात। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन किसी पर्टिकुलर विषय में, फिर वो चाहे आपका अपना प्रोफेशन भी हो सकता है या आपका रिलेशनशिप भी हो सकता है, कुल मिला के आज के दिन आप कुछ बेहतर जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। एक समझ आपके अंदर विकसित होगी अपने कार्य को लेकर, रिलेशनशिप को लेकर, जो भी फील्ड से आप हैं, जो भी कोई आप काम करते हैं, आप अपने आप को और बेहतर महसूस करने वाले हैं। आज का दिन बहुत अच्छा है, विशेष तौर पर सही समझ और ज्ञान को प्राप्त करने के लिए। तो कुल मिलाकर वो लोग जो कि विद्यार्थी हैं या वो प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारियां कर रहे हैं, उनके लिए आज का दिन तो बहुत बेस्ट है। अगर आप अपना कुछ सीखना चाहते हैं, अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं, लाइफ में कुछ और गेन करना चाहते हैं, अगर ऐसा थॉट है आपके मन में, तो आज का दिन आपके लिए है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 19 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमसे कहा जा रहा है रिबेल का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर चार। आज के दिन विरोधाभास हो सकता है बातचीत में, तो जितना हो सके अपने आप को शांत रखने का प्रयास करें। बहुत विद्रोही ऊर्जा होगी आपकी, कहीं ना कहीं चिड़चिड़ाहट हो सकती है, लोगों के सामने अपने आप को प्रूव करना है, इस प्रकार की भावना हो सकती है। तो डिवाइन आपको क्या कह रहे हैं, अहंकार की भावना अपने भीतर मत आने दीजिएगा। आप जो हैं, आपका जो टैलेंट है ना, सिर्फ अपने काम पर फोकस कीजिए, किसी को दिखाने को फोकस मत कीजिए, केवल अपने आप को बेहतर बनाने में फोकस कीजिए और देखिए कि जो आप चाहते थे ना वो आप और बेहतर तरीके से कर पाएंगे। वो कहते हैं ना कि यदि आपने कोई लाइन खींची तो दूसरे के बराबर लाइन खींचने की कोशिश मत कीजिए, बल्कि अपनी लाइन को और आगे बढ़ा दीजिए। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 19 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक 9 के लिए हमसे कहा जा रहा है द ड्रीम का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर 6। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन रोमांटिक डे आपका होगा, कहीं ना कहीं आपके पार्टनर के साथ आप एक बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करने वाले हैं। अब ये जो पार्टनर हैं ये आपके लाइफ पार्टनर हो सकते हैं और साथ ही साथ आपके बिजनेस पार्टनर हो सकते हैं, जिनके साथ आप बहुत फ्रेंडली और बहुत समझदारी के साथ आप कोई डील करेंगे, कोई प्रोजेक्ट आगे बढ़ाएंगे। कुल मिला के आज का दिन आपके फेवर का है। जो भी चीजें आप हासिल करना चाहते हैं, जो आपके लक्ष्य हैं, उस ओर आज आप बढ़ेंगे। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी 1 से लेकर 9 मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं कि आप लोग हमेशा खुश रहें, आप हमेशा स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो यहाँ दिए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।
News.